कोरोना वाइरस की लड़ाई का दूसरा दिन 26 मार्च 2020 मेरे देश्वासियों को मेरा साधर प्रणाम नमश्कार सस्याकाल केमचो सलाम आप सभी कैसे हैं और इस लड़ाई को लड़ने में आप किस तरीके से अपना सहयोग दे रहे हैं ये आप सभी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं उसके लिए देश आप सभी का बहुत बहुत आभारी है कल मैंने एक वीडियो डाली उस पर आप लोगों की बहुत अच्छी परतिक्रिया मिली पॉजिटिव जादा थी नेगेटिव हल किसी थी पर मैं चाहूँगा कि थोड़ा नेगेटिव वीटी भी जादा आए ताकि हम लोगों को ये समझ में आ सके कि सही क्या है और गलत क्य है और उस पर डिबेट या डिसकेशन किया जा सके कल काफी लंबी बहस भी हुई और उसके बावजूद काफी लोगों के टेलीफॉन भी आए उन्होंने इस बारे में डिसकेशन भी किया और लगातार जो है उस पर उनको मैं समझा पाया की वास्तविक्ता की स्थिति क्या ह सब प्रधम मैं धन्यवाद दूँगा हमारे भारत देश के आधरनिये प्रधान मंत्री शिरी नरिंद्र मोदी जी का कि जिनके नेत्रत में हम इस करोना वाइरस की लडाई में भाग ले रहे हैं कल जैसा कि उन्होंने वारा नसी में बताया था कि पांडों की लडाई महाभ दो किया गया था उसी प्रकार से आज यह हिंदुस्तान यह भारत वर्ष हमारे आधरनिये प्रधान मंत्री शिरी नरिंद्र मोदी जी के नेत्रत में कोरोना वाइरस से लडाई लड़ रहा है और निश्चत तोर पर वह लड़ाई 18 दिन में समाप्त हुई थी परन्तु हम इस युद्ध को उससे पहले भी जीतने की शमता रखते हैं और जीतेंगे आज बहुत ही विचितर विचितर बातें हुई इस कल की वीडियो को लेकर जिसमें एक महत्पूर्ण बात मैं आपको शेयर करना चाहूंगा बहुत ही पारिवारिक है परन्तु मैं चाहूंगा कि आप सभी से उस चीज को डिसकस किया जा सके सुबह आप जैसा कि टेलिवेजन में देख रहे होगे कि 649 वाइरस पिडित लोगों की संख्या सभी समाचार चैनल बता रहे थे और सभी लोग उसको लगातार देख रहे हैं कि जिस तरीके से वह धीरे धीरे बढ़ रही है और कुछ मरीज हमारे ठीक भी हो रहे हैं कुछ मरीज बढ़ते जा रहे हैं और सही भी होते जा रहे हैं अभी तो 34 जो है वो बढ़ए है आज और 34 आज सही भी हो गए तो सभी लगातार गिंती बराबर चल रही है मेरी पत्नी से मैंने कहा कि मेरी जो कल की वीडियो थी उसको लगभग बारह सो लोगों ने लाइक किया है उसको देखा है तो मेरी पत्नी ने अचानक से कहा कि बारह सो हो गए मैंने का हाँ बारह सो हो गए लोग थोड़ा सा दूरी पर थे तो 1200 इतनी जल्दी बढ़ गए मैंने का हाँ सुबह थोड़ा सा 1000 थे अभी 1200 हो गए बोले सुबह तो 649 थे मैंने का 649 649 तो कल थे वो बात कर रही थी कौराना पीडित मरीजों की संख्या लेकर और मैं बात कर रहा था मेरी कल की वीडियो के लाइक को लेकर तो खेर बहुत ही मज़ा आया उस चर्चा में और हम लोग काफी देर तक फिर हस्ते रहे कि देखिए किस तरीके से जो है चीजे बदल जाती है उनका आर्थ बदल जाता है कल एक महत्मून मुद्दा ये भी आया कि जो हमारा विदेशों में हमारे लोग रह रहे हैं है ना और वो भारत में आये और भारत में उनकी वज़े से कोरोना पीडित्स मरीजों की संख्या बढ़ी है तो क्या इसमें कितनी सत्यता है और कितना इसमें सत्यता नहीं है इस बात को समझने और समझाने की आवशक्ता है देखें जहां तक मैं अभी तक समाचार पत्रों के माध्यम से या टीवी चैनल के माध्यम से जान पाया हूँ उसके लिए हमारे देश में करोना लाने का दो मुख्य कारण है नमबर एक जो विदेशी यात्री या जो विदेशी व्यापारी हमारे देश में आए नमबर एक या नमबर दो जिन देशों में करोना वाइरस का प्रकोप चल रहा था वहां से भारतिये लोग अपने देश में वापिस लोटे जो वहां पर रोजगार कर रहे थे वो वापिस लोटे तो इन दोनों के माध्यम से ही सरप्रथम कॉरोना वाइरस हमारे देश में आया मुझे तो यही महसूस होता है और सभी के माध्यम से भी समाचार पत्रों के माध्यम से भी यही बात की जानकारी निकल के आ रही है तो जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं विदेशों में उनको मेरे विचार में वही रहकर इस लड़ाई से लड़ने की तैयारी करनी चाहिए थी चुकि वो लोग वो देश हम लोगों से ज़्यादा सम्रद है हम लोगों से चुकि हम विकाश सील देश हैं और वो विक्सित देश हैं तो विक्सित देशों में विकाश सील देशों की तुलना में ज़्यादा संसादन होते हैं उनकी पॉपुलेशन हमसे कम है हमारी population उनसे कहीं जादा है 130 करोड भारती रहते हैं यहाँ पर और वहाँ पर किसी देश की जनसंख्या 10 करोड है किसी की 8 करोड है वो लोग उस महामारी से आसानी से लड़ सकते थे तो मेरे विचार में जो भारती है विदेशों में रह रहे थे उनको भारत नहीं आना चाहिए था उनको इस महामारी से लड़ने के लिए उसी देश में रहना चाहिए था आज हमारे एक भाई ने दुबई से मुझे कॉल किया और शुरू में हो सकता है कि उनके कुछ विचार अलग रहे हो परन्तु बाद में उनको जब मैंने अपनी बात को विस्तार सम्मंद में बातचीत करी और उन्होंने इस बात को समझा भी देखे उन्होंने मुझे बताया कि दुबई में किस तरीकी की तैयारियां चल रही हैं वहां पूर्ण तरीके से लोग बाग्स नियम कायदों का पालन कर रहे हैं और जो चीजे कोरोना से लड़ने में सायक हैं वह भरपूर प्रियोग कर रहे हैं तो मैंनों उन्हों से पूछा कि आप क्यों नहीं आए तो उन्होंने का मुझे आने की आवशक्टा नहीं है मैं यहीं रहकर सही अपने को महसूस कर रहा हूँ और मेरे आने से हो सकता है कि वाइरस का इंफेक्षन जो है वो भारत में आ बिल्कुल सही सोच थी, मैं समझता हूँ कि यह सोच बिल्कुल सही थी आज सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम लोगों को यह समझना पड़ेगा और हमारे उन सभी परिवार जनों को, रिष्थेदारों को, मिलने वालों को, दोस्तों को तो यह समझना पड़ेगा कि अगर उनका देश infected है तो हमें अपने देश में नहीं आना चाहिए, हमें अपने परिवार जनों के पास नहीं आना चाहिए, कुछ समय के लिए हमें वहां रहना चाहिए और इस लड़ाई से हमें लड़ना चाहिए, अपनी अपनी जगहों पर र यह आवश्चक है कि वो अच्छे रास्ते ढूंडे नए रास्ते ढूंडे जहां से वो जाद है अपने परिवार का ध्यान रख सकता है ऐसे आर्थिक स्थानों को उसको जाना चाहिए और यह हर इंसान चाहता भी है कि इस तरीके का हम कार्य करें और तो बड़ी बहन जी को भ गंभीरता का मालूम चल चुका था हम लोगों को नहीं मालूम था हम लोगों को इक्केस-बाईस तारीक तक इसकी गंभीरता का एहसास नहीं था जिस दिन जनता कर्फ्यू लगा है लोगों को समझ में आने लगा कि यह है एक बहुत ही गंभीर और जिसका निदान नहीं हो सकता ऐसी बिमारी है उससे पहले हमारी जनता को इस बात का बिलकुल एहसास नहीं था जिस दिन प्रधान मंत्री आदर्णिये शिरी नरिंद्र भाई मोदी जी ने हमें यह समझाया कि हम किस लड़ाई से लड़ रहे हैं और हमें जनता कर्फ्यू लगाना पड़ेगा उसको पालन करना पड़ेगा उस दिन हमको यह समझ में आया कि यह पिमारी जो है इस पे हमें बहुत ही गंभीरता से हमें कार्ड़ करने की आवशकता है उससे पहले हमें नहीं पता था कि यह कितनी गंभीरता वाला विश्यूश है मैं खुद जिस विभाग में नौकरी करता हूँ मैं जहां जाता हूँ मैं आरान निरंतर जा रहा था कहीं कोई दिक्कत नहीं थी और किसी परकार का मुझे कोई धर भी नहीं लग रहा था परन्तो जिस दिन जनता कर फिव का दिन आया उसके बाद इसकी गंभीरता का पता चला और उसके बाद जो अब ये 21 दिन का जो पीरियड चल रहा है उसके आधार पर मुझे ये पता चला और कि इसको लड़ने के लिए हमें बिलकुल लोकडाउन इस्तिती में रहना ही पड़ेगा और मैं सभी भाईयों से और सभी मेरे मित्रों से और जो मेरे इस गुरूप के माध्यम से मैं जिन से भी संपर कर सकता हूँ या फेसबुक के माध्यम से या शोशल मीडिया के माध्यम से जिन से भी मैं संपर कर सकता हूँ मेरी आप सभी से हाथ जोड के विनती है हम लोगों को स्वैम को बचने के लिए आवश्यक है कि हम अपने को लॉग डाउन की स्थिती में रखें रोज ना निकलें एक दिन जा ले जाएं अगर हमें दूद भी की आवश्यकता है तो हम दूद लाके फिरिज में रख लें स्ट में चार दिन में एक बार निकल सकती है और वैसे भी तो ऐसजी baik मैंने बहुत से लोगों को देखा आ है जो वीकली मार्कटे लगते थे वह के वल उसी दिन जाते थे वो रोजip नहीं जाते थे Market में वो किसी दिन भी अपने घर के अ लगातार हर दिन जा रहे हैं मत जाईए भाई मत जाईए एक को भी इंफेक्शन लगेगा आपके आस-पास का कोई भी नहीं बचेगा सब इंफेक्टिड हो जाएंगे अभी 21 दिन है हो सकता यह 121 दिन में बदल जाए तब क्या करेंगे हम कुछ जो समरद्य लोग हैं वो समल जाएंगे उनको कहीं कोई दिक्कत नहीं है परन्तु जो लोग कमजोर हैं जो कमजोर तबका है वो कैसे समलेगा हमें अपने मोधी जी का हमारे प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद देना चाहिए कि जिन्नोंने समय रहते हम लोगों को इस प गैस फिलिंग फ्री है तो समझ लीजिए कि कितनी बड़ी बात है कितनी गंभीर बात है कि सरकार हमको हमारे अपने निजस्थानों पर रहने के लिए हमारे सब संसादनों की पूर्ती कर रही है इसकी गंभीरता को हमें अवश्य ही समझना और सुनना पड़ेगा नहीं समझ तो जैसा हमारा इटली में हुआ अमेरिका में हो रहा है और ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनकी हो सकता है कि हमें जानकारी नहीं हो जहां पर सरकार ने शायद बाहर सूचना को जाने पर रोक लगा रखी हो उनकी क्या इस्थिति होगी वो कैसे अपना जीवन निर्वा कर रह होंगे हमें नहीं पता पर तो जिनकी हमें सूचना आ रही है उन देशों के सामने हमारी स्थिति बहुत ही नगण्य है हम सिर्फ पॉपुलेशन में जादे हैं संसादनों में जादे नहीं है तो इसलिए मेरा सभी से निवेदन है कि प्लीज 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 अपने घर में रहिए अपने बच्चों के साथ में अपने घर के साथ में अपने परिवार के साथ में रहिए अपने दरवाजे को अपने मेंगेट को इनफेक्टिड होने से बचाईए और उसको बार बार साफ रखिए जिससे कि हम लोग इनफेक्टिड ना हो मत जाईए मारकेट मत जाईए लगातार मत जाएए चार दिन के लिए पांच दिन के लिए आप अपना बंद कर लीजिए बिलकुल शुरुवात में थोड़ा सा कस्ट आ रहा है हर आदमी को आता है जागर हमें कोई जबर्दस्ती बंद करने की कोशिश करता है तो मानव की प्रिकरती है कि वो चट-पठाता है परंद यह किसके हित के लिए हो रहा है हमारे और आपके हित के लिए हो रहा है इसलिए निश्चे तौर पर हम लोगों को यह समझना पड़ेगा अब नहीं समझेंगे तो बहुत देर हो चुकी होगी और तब हमें समझाने वाला भी कोई नहीं मिलेगा और हमें समझाने से फायदा भी कुछ नहीं होगा तो बाईओ बहनों, आप मेरी इस बात से सेहमत हो, तो मेरी इस वीडियो को लाइक और लाइक से ज़्यादा डिसलाइक और शेयर करने की किरपा करें कुछ बातें और भी हैं जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ देखिए इस समय इस विमारी से लड़ने में जो हमारे सबसे मजबूत पिलर्स हैं वो है पुलिस प्रसाशन अपनी जान को हतेली पर लेकर और लोगों को रोक रहे हैं उनको वापिस भेज रहे हैं उनको मेडिकली ये नहीं पता है कि वो संक्रमित किस परकार हो सकते हैं परंतु वो लगातार पबलीक को रोक कर उन्हें वापिस भेजने का कार्णा कर रहे हैं सबसे महत्पूर्ण योद्दा उनके लिए मैं चाहूँगा कि आप उनको कहीं भी मिलें जहां भी वो दिखाई दें आपके आसपास भी रहते हैं तो वो बधाई के पात रहें उनको ब अगर उन लोगों के नंबर्स आपके पास में हैं तो उन्हें सुभह से शाम तक बधाईयां जरूर दें हमारे रक्षक अपनी जान को अपने परिवार की जान को हतेली पर लेकर हम लोगों के लिए लगातार इधर से उधर कार्य कर रहे हैं पुलिस वालों को मैं फिर धन्यवाद देना चाहूँगा बार-बार धन्यवाद देना चाहूँगा और हमारी मीडिया को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि जो हमें इस समय बहुत जादा सटीक और सही सूचना देने का कार्य कर रही हैं वो किसी भी प्रकार का ध्र ये तो बड़ा मुश्किल है चुकि सभी खेल के मैदान पूर्ण रूप से बंध है परन्तु अपनी फिटनस को ध्यान में रखने के लिए आप लगातार अपने घर पर अपनी स्थान पर निजिस्थान पर आप अभ्यास कर सकते हैं आप अगर थोड़ी बहुत भी अगर आप सभी को धन्यवाद दे सकूं कि आपने मेरी इस वीडियो को देखा भी शेयर भी किया और आगे भी लगातार आप करते रहेंगे और मैं आप से हाथ जोड़के बिनती करता हूं किर्पिया अपने घर में रहिए हमें और अपने आपको सुरक्षित रखिए बहुत-बह महरबानी होगी आपकी जै हिंद जै भारत जै हिंद धन्यवाद